प्रधानमंत्री ने देश में कोविड की स्थिति को लेकर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों से की बातचीत। कृषि मंत्री ने बारिश के कारण उतेरा फसलों के नुकसान का आकलन करने के दिए निर्देश। कोरोना की तीसरी लहर को लेकर प्रशासनिक तैयारियाँ पूरी। प्रदेश में कोरोना वॉर रूम बनाने के साथ ही अस्पतालों को किया गया तैयार। और मौसम के रुख में नरमी जारी, बारिश और बदली के हालात अभी एक दो दिन और रहने की संभावना। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूँ मोनिका शर्मा और आइए अब देखते हैं समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों से बातचीत कर रहे हैं। प्रधानमंत्री देश में कोविड की स्थिति की समीक्षा करते हुए महामारी का फैलाव रोकने के लिए किए गए उपायों का जायजा भी ले रहे हैं। गौरतलब है कि बीते दिनों श्री मोदी ने देश में कोविड 19 की स्थिति की समीक्षा के लिए उच्च स्तरीय वर्चुअल बैठक की अध्यक्षता की थी। बैठक में स्वास्थ्य सुविधाओं की तैयारी, टीकाकरण अभियान की स्थिति और नए कोविड वेरिएंट ओमिक्रॉन और जन स्वास्थ्य पर उसके दुष्प्रभाव पर चर्चा की गई। प्रधानमंत्री ने जिला स्तर पर समुचित स्वास्थ्य ढांचा सुनिश्चित करने की जरूरत पर बल दिया था और अधिकारियों से कहा था कि वे राज्यों में इस बारे में समन्वय करें। व्यापक विचार विमर्श के बाद श्री मोदी ने निर्देश दिया था कि ज्यादा संक्रमण वाले क्षेत्रों में फैलाव रोकने के गहन उपाय किए जाएँ और कड़ी निगरानी रखी जाए। उन्होंने ज्यादा मरीजों वाले राज्यों को अपेक्षित सहायता प्रदान करने को भी कहा था। प्रधानमंत्री ने मास्क का इस्तेमाल और सुरक्षित दूरी बनाए रखने की जरूरत पर बल भी दिया था ताकि वायरस के संक्रमण को फैलने से रोका जा सके। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल भी प्रधानमंत्री द्वारा कोविड 19 संक्रमण के प्रबंधन के संबंध में आयोजित बैठक में अपने निवास कार्यालय से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से शामिल हो रहे हैं। प्रदेश में द्रोणिका के कारण बीते कुछ दिनों से हो रही बारिश से उतेरा फसलों को काफी नुकसान पहुँचा है। कृषि मंत्री रविंद्र चौबे ने दूरदर्शन समाचार को बताया कि नुकसान का आकलन करने के निर्देश सभी कलेक्टरों को दिए गए हैं। साथ ही नियमानुसार राहत राशि भी जारी करने को कहा गया है।
इससे रबी फसल ज्यादा नुकसान हुआ है और विशेष रूप से उन जिलों में जहां रबी की खेती बहुत होती है, मुंगेली, कवर्धा, बिलासपुर, राजनांदगांव, बेमेतरा, दुर्ग और रायपुर का एक हिस्सा, बलौदाबाजार भाटापारा का किनारे का हिस्सा, यहाँ चना की फसल, अलसी की फसल, मसूर की फसल, लाख लाखड़ी की फसल, तीवरा की फसल, उतेरा जैसी जो फसल है, ये ज़्यादा नुकसान हुआ है। गेहूं की फसल को ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ है। तीन फसलों के नुकसान के बारे में सारे कलेक्टरों को निर्देश दिया जा चुका है। फील्ड अमला जो एग्रीकल्चर और हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट है, उनके साथ राजस्व के पूरे अमले के साथ जिला प्रशासन को निर्देश दिए गए हैं कि पूरा आकलन तत्काल कराया जाए। आरबीसी के तहत किसानों को तत्काल राशि का आवंटन किया जा रहा है, लेकिन हमने कहा है कि इंश्योरेंस का जो पैसा है उसके लिए भी इसको सर्वे करके तत्काल कंपनियों को भेजें और किसानों को इंश्योरेंस का भी लाभ मिलना चाहिए।
श्री चौबे ने बताया कि बीमा कंपनियों को भी क्षतिपूर्ति राशि आंकलन के बाद नियम के अनुसार जारी करने के निर्देश दिए गए हैं। प्रदेश में बीते 24 घंटों के दौरान 5,476 नए कोरोना संक्रमितों की पहचान हुई है। इस समय प्रदेश की औसत पॉजिटिविटी दर 9.25 प्रतिशत है। रायपुर जिले में सबसे ज्यादा सत्रह कोरोना संक्रमितों की पहचान की गई है। वर्तमान में प्रदेश में 27,425 सक्रिय मामले हैं। वहीं दूसरी ओर प्रदेश में किशोरों के टीकाकरण को लेकर स्वास्थ्य विभाग गंभीरता से काम कर रहा है। अब तक आठ लाख चौदह हजार किशोरों को टीका लगाया जा चुका है। बारह जिलों में दसवें दिन ही पचास फीसदी किशोरों को कोविड का टीका लगाया जा चुका है। वहीं राष्ट्रव्यापी कोविड टीकाकरण अभियान के तहत देश में अब तक एक सौ चौवन करोड़ इकसठ लाख से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि अब तक कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के 5,488 मामलों की पुष्टि हुई है। प्रदेश में कोरोना की तीसरी लहर के मद्देनजर शासन स्तर पर तैयारियां की गई हैं। राज्य स्तर पर कोरोना वॉर रूम बनाकर स्थिति पर नजर रखी जा रही है। वहीं 24 घंटे हेल्पलाइन नंबर भी काम कर रहे हैं। रायपुर जिले में सबसे ज्यादा मामलों को देखते हुए यहां विशेष एहतियात बरती जा रही है। इसके बारे में स्मार्ट सिटी रायपुर महाप्रबंधक जनसंपर्क आशीष मिश्रा ने जानकारी दी।
कदम उठाए जा चुके हैं, पूरी हेल्थ डिपार्टमेंट की भी अपनी तैयारी है और इस समय चूँकि स्थिति बहुत ज़्यादा पहले जैसी नहीं है, इसलिए हम लोगों से होम आइसोलेशन की सलाह दे रहे हैं। जो भी लोग हैं होम आइसोलेशन में रह रहे हैं, हम उनसे कह रहे हैं कि होम होम आइसोलेशन के लिंक पे जाकर अपने आप को सबसे पहले रजिस्टर करें। रजिस्टर करने के साथ में सबसे बड़ी चीज़ ये है कि वो हमारे सीधे कंट्रोल रूम से कनेक्ट होते हैं। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का कंट्रोल रूम है, वो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का वो कंट्रोल रूम आपको होम आइसोलेशन के दौरान हर तरह की सुविधाएं देता है।
वहीं रायपुर के मुख्य चिकित्सा और स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर मीरा बघेल ने बताया कि जिला स्तर पर कोरोना के गंभीर मरीजों के लिए 4800 बेड अस्पतालों में उपलब्ध हैं। वहीं ब्लॉक स्तर पर भी ऑक्सीजन बेड पर्याप्त इंतजाम किए गए हैं।
सीरियस केस यदि आते हैं या जिनके घर में रहने की बिल्कुल भी व्यवस्था नहीं है, खाना देने वाला बनाने वाला कोई नहीं है, तो उनके लिए हमने एक सिंपल सेंटर फुंडहर को बना रखा है, जहां एसिम्टोमेटिक केस रहते हैं आइसोलेशन के रूप में। और जिनको ज़्यादा सीरियस हैं यदि, तो प्राइवेट हॉस्पिटल और गवर्नमेंट हॉस्पिटल दोनों मिला के लगभग 4800 से ज़्यादा बेड हैं, जिसमें वेंटिलेटर की व्यवस्था है, जिसमें एचडीयू की व्यवस्था है, जिसमें ऑक्सीजन बेड्स की व्यवस्था है। ये ब्लॉक लेवल तक के हैं, मतलब ब्लॉक में भी हमारे पास ऑक्सीजन प्लांट्स और ऑक्सीजन बेड्स उपलब्ध हैं।
डॉक्टर बघेल ने बताया कि जिले में टीकाकरण भी किया जा रहा है। किशोरों के टीकाकरण के साथ ही बूस्टर डोज भी पात्र लोगों को लगाए जा रहे हैं। आईपीएस जीपी सिंह को गिरफ्तार करने के बाद पुलिस ने उन्हें रायपुर के विशेष न्यायालय में पेश किया। अदालत ने उन्हें दो दिनों के रिमांड पर ईओडब्ल्यू और एसीबी के सुपुर्द कर दिया है। गौरतलब है कि रायपुर और दुर्ग पुलिस ने जीपी सिंह के खिलाफ राजद्रोह, आय से ज्यादा संपत्ति और अवैध वसूली का मामला दर्ज किया है। इसी सिलसिले में उन्हें गुड़गांव से गिरफ्तार किया गया। ईओडब्ल्यू ने अदालत में जीपी सिंह से पूछताछ और सबूतों की बरामदगी के लिए सात दिनों की रिमांड मांगी थी, जिस पर सुनवाई करते हुए अदालत ने दो दिनों की रिमांड का आदेश दिया है। गौरेला पेंड्रा मरवाही जिले के पेंड्रा विकास खंड में कहानियों का पिटारा पुस्तकालय का शुभारंभ किया गया। जिले के 222 गांव के लिए कहानियों का पिटारा पुस्तकालय का औपचारिक शुभारंभ नवागांव कन्या स्कूल में किया गया। साथ ही किताब दान अभियान का समापन भी किया गया। गौरतलब है कि बाल दिवस के अवसर पर बीती 14 नवंबर को गौरेला विकास खंड के ग्राम अंजनी से किताब दान अभियान शुरू किया गया था। कलेक्टर नम्रता गांधी ने बताया कि इस अभियान में 26,640 पुस्तकें उपलब्ध कराई गई थी ताकि बच्चों के सीखने की प्रक्रिया आसान बनाई जा सके।
आज किताबदान अभियान का समापन भी है और कहानियों के पिटारे का शुभारंभ भी है। दो महीने पहले हमने एक पहल स्टार्ट की थी यूनिसेफ के साथ और प्रथम बुक्स के साथ कि हमारे ज़िले के जो 222 गांव हैं, उन सभी 222 गांव में ऐसी कुछ किताबें हो जो प्राइमरी स्कूल के बच्चों को रीडिंग के प्रति, कहानियों के प्रति एक जागरूकता जगाए। और आज दो महीने के अंत में तेरह लाख बत्तीस हज़ार का कंट्रीब्यूशन ज़िले से, स्टेट से, ऑल ओवर इंडिया से बहुत सारे लोगों ने कंट्रीब्यूट किया, जिससे छब्बीस हज़ार छः सौ चालीस बुक्स हम इकट्ठा कर पाए हैं।
कलेक्टर ने बताया कि यूनिसेफ के सीख कार्यक्रम के जरिए शुरू किए गए किताब दान अभियान को काफी सफलता मिली है। कोरोना काल में स्कूल से दूर रह रहे बच्चों के लिए सीखने सिखाने का ये एक बेहतरीन माध्यम रहा।
जो 2021 में स्टार्ट हुआ था, जब कोरोना की फर्स्ट वेव हिट हुई थी और स्कूल्स बंद हुए थे। तो यूनिसेफ के कुछ साथी ज़िला प्रशासन, अनेक ज़िला प्रशासन के कुछ लोगों के साथ बैठ के एक ख्याल आया था कि अगर स्कूल्स बंद है तो हमारे बच्चे क्या कर रहे हैं। तो उस सोच से ये सोच निकली थी कि बहुत सारे गाँव में ऐसे युवा है, ऐसी नई बहुएँ हैं या ऐसे सियान लोग हैं जो एजुकेशन के प्रति रुचि रखते हैं, बट जिनके पास एक स्पेस नहीं होता है अपने आप को व्यक्त करने के लिए। तो यूनिसेफ का डिज़ाइन किया हुआ एक कार्यक्रम है जिसमें हर मोहल्ले के, उस मोहल्ले के 10 से 15 बच्चों को इकट्ठा किया जाता है। उसके ऊपर एक सीख वॉलंटियर को आइडेंटिफाई किया जाता है जो कम से कम 12वीं पास है, जो शिक्षा, शिक्षा के प्रति रुचि रखे। और हफ्ते में 3 दिन यूनिसेफ इन गतिविधियों को भेजता है। प्राइमरी स्कूल के हेडमास्टर्स या सी एस सीज़ के माध्यम से उस गतिविधि को हम वॉलंटियर्स तक कम्युनिकेट करते हैं। गतिविधि भाषा, गणित और स्पोर्ट्स से रिलेटेड होती है और ऐसी गतिविधियां होती है जिनके लिए ब्लैक बोर्ड की आवश्यकता नहीं है, किताबों की आवश्यकता नहीं है। जैसे अगर गणित सिखा रहे तो आपने लीव्स ले लिए, पत्तियां ले ली, पत्तियों से गणित सिखा दिया। अगर आप भाषा सिखा रहे तो आपने बच्चों को एक सिनारियो दिखा दिया कि ये देखो बस स्टॉप पे इतने लोग खड़े हैं तो अब इसको क्या बोलेंगे। तो ऐसी गतिविधियां हैं जिसके लिए क्लासरूम स्ट्रक्चर की या क्लासरूम एनवायरनमेंट की आवश्यकता नहीं है, बट वो क्लासरूम लर्निंग को सपोर्ट करता है।
सांसद ज्योत्सना चरणदास महंत और मरवाही विधायक डॉक्टर के के ध्रुव ने वर्चुअली कहानियों का पिटारा पुस्तकालय शुभारंभ समारोह को संबोधित किया। इन दोनों ने पुस्तकालय के व्यवस्थित संचालन, किताबों के उचित रखरखाव आदि में लोगों से सहयोग की अपील की। और आइए अब देखते हैं कुछ खबरें जिलों से। दुर्ग जिले में कोरोना के बढ़ते मामले को देखते हुए जिला प्रशासन ने तैयारियां तेज कर दी हैं। दुर्ग कलेक्टर सर्वेश्वर नरेंद्र भूरे ने संबंधित अधिकारियों को कोरोना जांच और वैक्सीनेशन में तेजी लाने के निर्देश जारी किए हैं। दूरदर्शन से चर्चा में कलेक्टर सर्वेश्वर नरेंद्र भूरे ने बताया कि कोरोना की तीसरी लहर से निपटने के लिए जिला प्रशासन पूरी तरह से तैयार है और सभी तरह की जरूरी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं।
बैठक में टेस्टिंग, ट्रेसिंग और ट्रीटमेंट पे फोकस करने के निर्देश दिए हैं। इसके अलावा आवश्यक जो सुविधा उपलब्ध व्यवस्था है उसको उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं।
वहीं कोविड कंट्रोल रूम से कोरोना मरीजों की सतत निगरानी की जा रही है। बिलासपुर जिले में भी कोविड की तीसरी लहर से निपटने के लिए बूस्टर डोज लगने शुरू हो चुके हैं। जिन्होंने 9 महीने पहले कोविड वैक्सीन की दोनों डोज लगवा ली हैं, उनको बूस्टर डोज लग रही है। पहले चरण में फ्रंटलाइन वर्कर्स को बूस्टर डोज लग रहे हैं। इसी कड़ी में पुलिस अस्पताल बिलासपुर में पुलिस अधिकारियों और कर्मचारियों को बूस्टर डोज दी जा रही है। मिली जानकारी के अनुसार पुलिस विभाग के दो सौ चौरासी से ज्यादा लोगों ने बूस्टर डोज लगवा ली है।
पुलिस हॉस्पिटल बिलासपुर में कोविड का तीसरा डोज प्रिकॉशन डोज लगा है। सभी नागरिकों से भी मैं आग्रह करूँगा समस्त बिलासपुर पुलिस स्टाफ की तरफ से कि तीसरा डोज लगाएँ।
मैं थाना सरकंडा उप निरीक्षक के पद पर पदस्थ हूँ। आज तीसरा डोज कोविड 19 का बूस्टर डोज लगाए हैं और शासन के गाइडलाइन का पालन करते हुए लगाया गया। सभी से अपील करता हूँ कि सभी ये बूस्टर डोज लगा।
और अब बात करते हैं मौसम की। प्रदेश में द्रोणिका के कारण मौसम का मिजाज बीते कुछ दिनों से बदला हुआ है। मौसम में हुए इस बदलाव के कारण तीन चार दिनों से बादल छाए हुए हैं, वहीं बारिश भी हो रही है और कहीं-कहीं ओले गिरने की खबर है। मौसम विभाग का कहना है कि आगामी दो तीन दिनों तक यही स्थिति बनी रहेगी। आज देर शाम या रात को अनेक जगहों पर हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। इसके साथ ही मौसम विभाग ने कुछ स्थानों पर गरज चमक के साथ ओला और आकाशीय बिजली गिरने की भी चेतावनी दी है। 15 जनवरी के बाद मौसम सामान्य होने की संभावना है। मौसम वैज्ञानिक एचपी चंद्रा ने बताया कि ऊपरी हवा में बने द्रोणिका के कारण मौसम में परिवर्तन नजर आ रहा है।
चूँकि अभी प्रदेश में प्रचुर मात्रा में नमी आ रही है, साथ ही एक द्रोणिका साउथ इंटीरियर कर्नाटक से नॉर्थ इंटीरियर उड़ीसा तक स्थित है। इसके कारण प्रदेश में आगामी 24 घंटे में कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने अथवा गरज चमक के साथ छींटे पड़ने की संभावना है।
उन्होंने बताया कि लगातार बदली और बारिश से अधिकतम तापमान में गिरावट आई है। और इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन यहीं समाप्त हुआ। नमस्कार।